Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत sleeves design बताऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने कपड़े की जो लंबाई ली है वो 22 इंच है और चौड़ाई मैंने 20 इंच ली है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने यहाँ पर सात लाइनें बनाई हैं एक एक इंच की दूरी पर। फ्रेंड्स ऊपर साइड से हम यहाँ पर तीन इंच नीचे पर एक निशान लगा लेंगे और नीचे की तरफ से हमने एक एक इंच पर बॉक्स बनाना है। देखिए इस तरीके से एक एक इंच पर हम निशान लगाएंगे। हमें चौकोर बॉक्स बनाने हैं, एक इंच की लंबाई और एक इंच की हमारी चौड़ाई रहेगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने निशान को सीधा लगा लिया है। इसी तरीके से मैं एक एक इंच की दूरी पर ऊपर तक निशान लगा लूँगी। तो फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लग रहा है, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना। तो ये देखिए, हमने पूरे निशानों को ऊपर तक लगा लिया है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ऊपर से मैंने ढाई से तीन इंच छोड़ दिया है, ये मैंने सात लाइनें ली हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, बॉक्स मैंने एक इंच की चौड़ाई और एक इंच की लंबाई ली है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारी बीच वाली लाइन है, ये देखिए बीच की लाइन है, इसके बराबर में हमें इस तरीके से तिरछी लाइन बनानी है। तो फ्रेंड्स एक बॉक्स में नहीं बनानी, फिर देखिए हम दूसरे बॉक्स में बनाएंगे और फिर देखिए एक बॉक्स फिर बीच में छोड़ देंगे। इसी तरीके से एक बॉक्स छोड़ते हुए जाएंगे और ऊपर तक हमें इसी तरीके से लाइन को पूरा करना है। तो फ्रेंड्स एक एक बॉक्स छोड़कर हमने निशान लगाया है, ऊपर से हमने ढाई से तीन इंच का गैप रखा है ऊपर साइड से। तो फ्रेंड्स ये देखिए साइड वाली लाइन हमारी, ये हमारे बीच की लाइन तैयार हो गई है। और तो देखिए साइड वाली लाइन में हमें इस तरीके से लाइन करना है। यहाँ पर भी हमने देखिए इस तरीके से करना है, तिरछी लाइनें बनानी है और एक बॉक्स छोड़कर एक लाइन में ये डिज़ाइन हमें बनाना है। तो फ्रेंड्स डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने ये निशान किस तरीके से लगाए हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से देखिए हमें दूसरी साइड में भी निशान लगाने हैं। ये देखिए मैं साइड के निशानों को पूरा करके दिखा रही हूँ। देखिए साइड के निशान हमारे कंप्लीट हो गए हैं इस साइड के। और अब मैं आपको बताऊंगी कि दूसरी साइड में भी हमें सेम इसी तरीके से निशान लगाने हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पर तिरछा निशान लगाना है, बॉक्स के अंदर एक बॉक्स छोड़ते जाएंगे, दूसरे बॉक्स में निशान लगाना है। इसी तरीके से आप सारे निशानों को लगा लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारे निशान कंप्लीट हो गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ पास से कि मैंने निशान किस तरीके से लगाए हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो ज़रूर समझ में आएगी। ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ कि मैंने बॉक्स के निशान इस तरीके से लगाए हैं। फ्रेंड्स हमें इस हाथ वाली सुई से इसमें डिज़ाइन बनाना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए बीच में से हमने जो लाइन बनाई है वहाँ से हम डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम बीच में से बीच वाली लाइन से उठाएंगे और दूसरी साइड से यहाँ से लेंगे एक कोना, और फिर हमने यहाँ दूसरी साइड से लिया है जो निशान बनाया है। इस तरीके से हमने दोनों साइड से कपड़े को ले लिया है और बीच में हम यहाँ पर इसके टाँका लगा लेंगे, यानी कि पक्का कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने पूरी लाइन को सुई धागे की मदद से इसमें टाँके लगाने हैं, यहाँ से यहाँ तक। देखिए इस तरीके से।
तो बीच से पहले हम शुरुआत करेंगे, फिर उसके बाद हम साइड से उठाएँगे, फिर दूसरी साइड से लेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें पूरी लाइन को कंप्लीट करना है और बहुत ही ईजी डिज़ाइन है और बहुत ही सिंपल है और बहुत ही अच्छा लग रहा है बनने के बाद। तो फ्रेंड्स ये देखिए डिज़ाइन हमारा इसी तरीके से बीच वाली लाइन को कंप्लीट करना है हमें और यहाँ पर हम पक्का कर लेंगे धागे को और एक्स्ट्रा धागे की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने सारे बॉक्सों में टाँके लगाने हैं। ये हम हाथ वाली सुई से इसमें टाँके लगा रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, फिर अब हम साइड से लेंगे। पहले हमें बीच से लेना है और उसके बाद हमें दोनों साइड से लेना है। उसके बाद हम यहाँ पर पक्का कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने बीच वाली लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम साइड वाला बताएँगे आपको। तो फ्रेंड्स ये देखिए साइड वाला पहले हमें इस साइड से लेना है, फिर ऊपर साइड से लेना है और दोनों साइड से हमें इस तरीके से ज्वाइन कर देना है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने दोनों साइड से तैयार कर देंगे। तो मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। देखिए पहले हम नीचे साइड से लेंगे, अब हम ऊपर साइड से लेंगे इस तरीके से, फिर यहाँ पर हम सुई धागे से इसको पक्का कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने ऊपर तक इस लाइन को भी कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है और बहुत ही ईजी है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स देखिए उल्टी साइड से ये इस तरीके से दिख रहा है, सीधी तरफ से ये इस तरीके से दिख रहा है डिज़ाइन। अब देखिए हम साइड में यहाँ पर इस तरीके से इसमें चुनेटे डालेंगे, प्लेटें डालेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए डिज़ाइन हमारा बीच साइड से कंप्लीट हो गया। अब साइड का हम डिज़ाइन बताएंगे आपको किस तरीके से करना है। तो ये देखिए हम अपनी तरफ इसमें प्लेटें डाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने देखिए दोनों साइड में प्लेटें डालनी है। तो फ्रेंड्स बहुत ही ईजी डिज़ाइन है और बहुत ही जल्दी बनकर ये कंप्लीट हो जाता है। तो ये देखिए मैंने अपनी तरफ इसमें प्लेटें डाल ली हैं और इसी तरीके से देखिए हम दूसरी साइड में भी अब हम ऊपर की साइड को इसमें प्लेटें डाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही जल्दी बन गया है डिज़ाइन और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर हम नीचे साइड में दो चुन्नटें डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी साइड की चुन्नटें डलकर तैयार हैं। तो फ्रेंड्स ये मैंने पट्टी ली है चार इंच की, वो हम नीचे की तरफ रखकर यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए पट्टी को अब हम ऊपर की तरफ पलट लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए पट्टी हमारी तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स आप अपनी फिटिंग के बराबर सिलाई लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने अपने यहाँ पर फिटिंग लगा ली है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।